नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों हाजिर हूँ मैं एक नया वीडियो नया टॉपिक लेकर। और दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक कोलियस के ऊपर है कि कोलियस प्लांट को हमें कटिंग से ज़्यादा से ज़्यादा कैसे बनाना है और दोस्तों उस पर अभी बारिश के बाद में हमें क्या काम करना है, क्योंकि दोस्तों तो मेरे वीडियो को वॉच कीजिएगा और पूरा देखिएगा दोस्तों। तो टॉपिक हम शुरू करते हैं कि दोस्तों एक कोलियस प्लांट एक ऐसा प्लांट है कि इसको हमें समय समय पर कटिंग लगा लगा के पूरे साल भर इसको हमें कटिंग लगाना पड़ता है, क्योंकि एक समय के बाद में कोलियस प्लांट मर जाता है। तो दोस्तों जब कोलियस प्लांट की उम्र हो जाती है तो उम्र हो जाती है तो प्लांट हमारा बेडोल हो जाता है और बहुत लंबा लंबा टॉल हो जाता है। जैसे ये देखिए, बारिश में इनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ती है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो जाती है और ये बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं और ये गलने लग जाते हैं, सूखने लग जाते हैं। ये देखिए इनकी पत्तियाँ गल रही है, ये देखिए, ये देखिए, और ये स्टेम इसकी इनकी सूखने लग जाती है। ये देखिए ये सारा गल रहा है, पत्तियाँ गल रही, स्टेम गल रही है और बहुत लंबे लंबे जब ये प्लांट हो जाते हैं, मैं निकाल के बताती हूँ, तो फिर इनकी उम्र कम होने लगती है और फिर ये मर जाते एक समय के बाद में। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये प्लांट कितना लंबा हो गया है। ये देखिए बहुत ही, और स्टेम भी इसकी सूख रही है। एक समय के बाद में स्टेम इसकी सूख जाती है और गल जाती है। अब ये धीरे धीरे क्या होगा, इसकी ये जो जड़ें, ये जो स्टेम है, सूखते सूखते पूरे यहाँ तक के सूख जाएंगी और ये एकदम स्टेम सूखने लग जाएगी और एकदम पोली हो जाएगी। दबाएंगे तो ये दब जाएगी। तो फिर हमारा क्या होगा कि ये प्लांट हमारा मर जाएगा, तो ये कलर हमारे फिर पास में नहीं होगा। तो ये रिसाइकल होते रहता है, तो इसको हमें समय समय पर इसकी कटिंग लगाना पड़ता है। कटिंग लगा के हम साल भर, पूरे साल हमको ये प्लांट को बचाना है। तो दोस्तों पूरे साल अगर हमें प्लांट को तैयार करना है, पूरे साल हमारे गार्डन में सेव करके रखना है, तो दोस्तों कोलियस प्लांट बहुत ही सुंदर प्लांट है और इनके कलर इतने अच्छे रह-, रहते हैं कि इनके फूलों की भी ज़रूरत नहीं होती है। और दोस्तों ये जिस एरिया में हम पूरे कलर वाइज रख देंगे तो उस एरिया की सुंदरता बढ़ा देता है दोस्तों।
और फूल की भी ज़रूरत नहीं हो, फूल भी नहीं हो, तब भी हमारा गार्डन सुंदर लगता है। तो दोस्तों इसको हमें बचाना ज़रूरी है। तो बचाएँगे कैसे दोस्तों कि हम नई नई कटिंग लगाएँगे तभी हमारा प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा होगा। और जैसे ये देखिए इसकी जब ये फूल निकाल लेता है तो इनकी उम्र मतलब ख़त्म हो जाती है। ये सोचते हैं कि हम हमने ये फूल निकाल दिए हैं तो सारी ताकत ये फूल बनाने में लग जाता है, बीज बनाने में लग जाता है, तो फिर ये मरने लगता है दोस्तों। तो ये चीज़ को होने ना दे, इसको हटा दें, इससे हमारे कोलियस प्लांट की उम्र घटती है। और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा टॉल हो गए हैं दोस्तों। तो इनको हमें ठीक करना ही है। ये देखिए ये पूरे स्टेम सूख रही है। ये देखिए इस वाले प्लांट को देखिए, ये तीसरा, ये दो सही है और ये वाला पूरा गल गया। और आप देख सकते हैं, ये देखिए पूरी स्टेम इसकी गल गई। अब ये मर गया है, अब इसको हम कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर हम समय रहते इसको बचा लेते तो ये प्लांट हमारे पास में रहता। तो दोस्तों ये समय हो गया है कि हमें फिर से अब कटिंग लगाना बहुत ही ज़रूरी है। कटिंग लगाएँगे तभी हमारे पास में ये प्लांट बचेगा। तो दोस्तों हम कटिंग करेंगे। ये देखिए यहाँ से भी ये एक प्लांट था और ये भी देखिए पूरा गल गया। ये देखिए तो दोस्तों हम यहाँ से कटिंग करेंगे यहाँ से। तो कटिंग करने के लिए आप हमेशा नोड एरिया देखिए, जो पत्तियाँ निकलती है उसके नीचे से आप कटिंग कीजिए। वैसे तो ये ऐसा भी टूट जाएगा। ये देखिए बहुत ही वैसा है प्लांट। ये देखिए ये टूट गया यहाँ से। ये देखिए ये तो हम इसकी चार पाँच इंच की ज़्यादा बड़ी कटिंग नहीं लेंगे, चार पाँच इंच की कटिंग लेंगे। और हम इसी में जो मिट्टी हमारी बनी है, वैसे मैं बता दूँ इसके लिए ख़ास मिट्टी क्या होती है। तो दोस्तों कोलियस प्लांट की कटिंग लगाने के लिए सैंडी मिट्टी होना चाहिए। तो हमने इसमें दोस्तों थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल ली है, थर्टी परसेंट हमने सैंड ली है, ट्वेंटी परसेंट हमने इसमें बर्मी कंपोस्ट लिया और थोड़ा सा हमें fangisait का पाउडर लेना है। इस प्रकार आप मिट्टी बनाइएगा, पोरस मिट्टी बनाइएगा और ऐसी मिट्टी में और आप चाहे तो बिल्कुल सैंड में भी लगा सकते हैं। फिफ्टी परसेंट आप सैंड ले लीजिए, फिफ्टी परसेंट आप कोकोपीट मिला सकते हैं, क्योंकि कोकोपीट भी बहुत ही अच्छा है। सैंड के साथ में कोकोपीट मिलता है तो कोकोपीट पानी को होल्ड करके रखता है और क्योंकि डायरेक्ट हम सैंड में लगाएँगे तो जब प्लांट बड़ा हो जाता है तो पानी जल्दी जल्दी सूखने लग जाता है। इसलिए हम इसमें फिफ्टी परसेंट सैंड और फिफ्टी परसेंट इसमें कोकोपीट मिला के उसमें भी हम लगा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसी मिट्टी बना सकते हैं आप, चाहे तो ये छोटी गिलास ले लीजिए, चाहे आप ग्रो बैग ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए दोस्तों, तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो हमने ये कटिंग काटी है दोस्तों, और और कटिंग ले लेते हैं हम, एक और कटिंग ले लेते हैं इसी प्रकार। ये देखिए यहाँ से हमने ये कटिंग ले ली है, तो हम ये दो कटिंग ले लेंगे और नीचे से सारे पत्ते को हम रिमूव कर देंगे, क्योंकि दोस्तों पत्ता रहता है तो वो सही से रूट्स नहीं बनती है, बहुत टाइम लगता है, क्योंकि रूट्स अप, ये जो पत्ते लगे रहते हैं ये अपनी एनर्जी वेस्ट करते रहते हैं, इसलिए कम से कम पत्ते रखेंगे तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये देखिए हमने ये दो कटिंग कर ली है तैयार। और दोस्तों अभी लगाना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि अब हमारा प्लांट मरने वाला है। ये देखिए ये हमने दो ले ली है। और कभी भी आप कटिंग लो तो नोड नोड एरिया से नीचे काटिएगा, इसको भी हम सही से शेप ले आते हैं। तो दोस्तों मैं इसी में लगाऊंगी क्योंकि ये मेरी मिट्टी जो है सैंडी मिट्टी है और पोरस मिट्टी बनी हुई है और मिट्टी भी मॉइस्ट है, तो मैं इसी में ये कटिंग लगा दूंगी दोस्तों। ऐसे थोड़ा सा मिट्टी ढीली करके, और इसी में हम एक या दो नोड एरिया मिट्टी में रहना चाहिए दोस्तों। इस प्रकार ये देखिए, ये एक नोड एरिया या दो नोड एरिया मिट्टी में लगाना बहुत ही ज़रूरी है। हम इसको सही से कर लेते हैं दोस्तों। ये काम ज़रूरी करना है। हम गुड़ाई भी कर सकते हैं क्योंकि प्लांट की हालत अच्छी नहीं है, तो हमें सारे प्लांटों की, जो प्लांट हमारा अच्छा है तो उन गमलों की गुड़ाई कर लीजिए, fertilizer डाल दीजिए। अभी ये समय बहुत ही अच्छा है क्योंकि बारिश में हम fertilizer नहीं डालते हैं, तो हम अच्छे से गुड़ाई करके और fertilizer डाल देते हैं। ये देखिए बहुत ही आसानी से लग गई हमारी दोनों कटिंग। और हम इसको फिर दो तीन दिन ऐसी जगह में रखेंगे कि इसमें धूप नहीं पड़े, बस ब्राइट लाइट हो, अंधेरा ना हो दोस्तों। ब्राइट लाइट में हम रखेंगे और बहुत ही अच्छे से ये चलेगी। जब जब इसमें एक एक पत्ती नहीं आ जाए तब इसको सुबह शाम की धूप दिखाना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों कोलियस प्लांट को भी बिल्कुल अंधेरे में नहीं रख सकते हैं। कोलियस प्लांट को भी हमें धूप दिखाना पड़ता है, चाहे सुबह की धूप हो चाहे शाम की धूप हो, एक दो घंटे की धूप। मेरे यहाँ पर शाम की धूप इनमें पड़ती है, इसलिए ये इतने अच्छे से सरवाइव होते हैं।
और दोस्तों ऊपर से नेट लगा हुआ है, डायरेक्ट धूप इस पर नहीं पड़ती है, छन छन के धूप आती ऐसी जगह में हम रखते हैं तो कोलियस प्लांट भी बहुत ही अच्छे से चलता है और बहुत ही अच्छा प्लांट है। तो दोस्तों आप इस प्रकार अपने प्लांट को बचा सकते हैं और जो कलर आपके पास में नहीं है, जो मरने वाला है, तो उस कलर को आप सेव करके रख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो।